दोस्तो स्वुट अपकी हम यहां पर आचुके हैं वर्ल्ड कफ 2019 के Semi Final में और फाइनल से इन्डिया वह बिढ़ने वाली है निउजिलेंट से दूसरा सेमि cowboy कैलाज आज औरaches इंग्लेंड के बीच में तो बहुंत ही जादा interesting phase जो है वो आ चुका है end का phase जो है वो आ चुका है world cup 2019 का लेकिन दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह बना हुआ है कि अगर semi final में आ जाती है बारिस किसी भी match में तो क्या होने वाला है क्या है यहाँ पर rule कौन सी team ऐसे में जो है world cup 2019 में कई सारे matchों में बारिस ने खलल डाली है और 4 match जो है वो बारिस की बज़ेसे रख भी हो चुका है इससे पहले कभी बी ऐसा हमें world cup में देखने को नहीं मिला था कि 4 matches जो है वो किसी world cup के रखो बारिस की बज़ेसे लेकिन इस world cup में काफी सारी बारिस जो है वो हमें देखने को मिली है और इसलिए बड़ा सवाल ये बन रहा है कि अगर सेमी फाइनल में भी बारिस आ जाती है तो क्या होगा सबसे पहले दोस्तों आपको बता दे कि यहां पर ICC ने सेमी फाइनल के दोनों मैचों के लिए एक एक रिजर्व डे जो है वो रखा है सेमी फाइनल वन के लिए भी और सेमी फाइनल टू के लिए जहां पर अगर बारिस आ भी जाती है पहले दिन जो है वो खराब हो जाता है semi final का day तो यहाँ पर एक reserve day भी होगा जहाँ पर हमें match देखने को मिलेगा मन लिजे इंडिया और न्यूजलेंड के भी जो 9 जुलाई को match होने वाला है 9 जुलाई को बारिस आती है और match जो है वो नहीं हो पाता तो ऐसे में reserve day के दिन जो है यह हमें match देखने को मिलेगा तो दोनों ही semi final में एक-एक reserve day जो है वो रखा गया है ICC के दुआरा लेकिन दोस्तों माल लीजे कि अगर दूसरे दिन भी बारिस आती है तो क्या होगा तो यहां पर impact बहुत ही तगड़ा पढ़ने वाला है और जो भी टीम points table में top पर होगी उची होगी वो यहां पर directly जीच जाएगी और पहुँच जाएगी world cup 2019 के final में ऐसे में न्यूजलेंड और इंग्लेंड को बहुत ही बड़ा नुकसान होगा और बिना खेले ये टीम जो है वो हो जाएगी बाहर और इंडिया और अस्टेलिया की जो टीम है अगर इनके मैचों में बारिस आती है तो यह टीम में directly जो है वो पहुँच जाएगी final में तो तगड़ा ये scene होगा अगर दोनों दिन जो है वो हो जाती है बारिस अगर semi final 1 जो है वो बिगड़ जाता है बारिस के कारण दोनों दिन तो इंडिया directly final में पहुचेगी और अगर semi final 2 बिगड़ जाता है तो यहाँ पर अस्टेलिया जो है वो पहुचेगी directly final में तो यह है दोस्तों ये था वरेन का जो भी कंडीशन है अगर बारिस होती है तो किस तरह का रूल यहाँ पर लगने वाला है आश्या करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और अगर आप नए है तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करक बैल आइकन को सरूर दबाए